दोनों ही चरणों में ऐसा लगा जैसे महिलाएं इस बार वोट देने के लिए बड़ी संख्या में निकल रही हैं। क्या इसकी वजह दिखती है आपको?
नहीं, खासकर अगर इन बीस सीटों की आप बात करें तो इस पर ऐसे भी महिलाएं वोटर ज्यादा हैं, पचास परसेंट से ज्यादा वोटर जो हैं वो औरतें ही हैं और नए वोटर वो भी लगभग लाख सवा लाख के आसपास हैं जो शायद पहली बार वोट करेंगे।
हम्म
तो मसाइल तो बहुत सारे हैं, देखिए एक दो बातें नहीं हैं। जैसे आप दिल्ली वगैरह अगर कहीं जाते हैं तो या और बम्बई किसी बड़े दूसरे शहर में, तो आप देखेंगे कि ज़्यादातर जो नौजवान बच्चे काम कर रहे हैं होटलों में, अनऑर्गेनाइज सेक्टर की बात कर रहा हूं मैं, वो ज़्यादातर बेचारे झारखंड से हैं।
हम्म हम्म
और दूसरा, आप इवन मंत्रियों के घर जाएं, आप आम लोगों की तो बात छोड़ दीजिए, आया और जो घर में काम करने वाली रख छोड़ी है उन लोगों ने, वो उन्हीं चीजों का नतीजा है कि झारखंड से जो पलायन हुआ, जो महिलाएं यहां से निकली रोजगार की तलाश में, दुखी होकर के, हताश होकर के, उनको वहां पर काम मिला।
हम्म।
तो ये एक दुख की बात है और मुझे लगता है ये शायद एक बहुत बड़ा मौका है और एक बहुत बड़ा आ, मैं कहूंगा कि आज दिन है जिस दिन वो लोग अपनी बेहतर मुस्तकबिल के लिए वोट करने के लिए वापस आए हैं। बहुत सारे लोग बाहर से आकर के आज वोट कर रहे हैं, जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है, बहुत सारी महिलाएं बाहर से आई हैं जो बाहर काम कर रही हैं, वो लौट करके आई हैं घर वोट डालने के लिए सिर्फ क्योंकि उनको एहसास है कहीं ना कहीं।
मैं मैं रिएक्शन लेना चाहूंगा, चूंकि ये परिस्थिति जो झारखंड से पलायन की बात है बिल्कुल नई नहीं है। आ, मुझे लगता है कि चूंकि लगातार मेरा भी रहना बाहर हुआ है दिल्ली में और दूसरे जगहों पर, शुरुआत से ही आ, न, कह सकते हैं कि झारखंड के लोग वहां पे जाते रहे हैं और उनको डोमेस्टिक हेल्प के रूप में और दूसरे तरीके से एंगेज किया जाता रहा है। खबर है हम कह सकते हैं, और इससे मतदान भी प्रभावित हो सकता है। किस तरह से देखते हैं इन घटनाओं को आप?
देखिए, ऐसा है कि पाँच साल के दरमियान जो सरकार ने कार्य किए हैं
हम्म
वो फोकस उग्रवादियों पर भी था और आपको घटना भी नाम मात्र की भी नहीं हुई, लेकिन एकाध घटनाएं चुनाव के तो अपना उग्रवादी ये करना चाहते हैं कि जिस तरह लालटेन में हो या ढिबरी में हो, तो जब तेल खत्म होने वक्त होता है तो वो आपका लालटेन हो या ढिबरी हो भभकता है।
जी,
तो वही ये उग्रवादी है, समाप्ति के कगार पर हैं, जनता में भय पैदा करना चाहते हैं, लेकिन उसको पुलिस को चाहिए क्योंकि चुनाव आयोग ने पूरा जिम्मेदारी अभी चारों तरफ आचार संहिता लगे हुए हैं, तो चुनाव आयोग को चाहिए कि हर जगह जहां भी संवेदनशील है वहां सड़कों में अगर कच्चा है तो जैसे आपकी ही स्क्रीन में आया कि उसको कम से कम अंडरग्राउंड करके जो कच्चा है तो वहाँ गाड़ी का है, मशीन भी है, जांच पड़ताल करने का बहुत सा है, तो उसका पैनी नज़र रखना चाहिए और संवेदनशील इलाकों में जांच पड़ताल करके चुनाव में कहीं उग्रवादी अप्रिय घटना को अंजाम न दे, उसका पैनी नज़र <coughs> चुनाव आयोग और प्रशासन को रखनी चाहिए।
हम्म हम्म। जी।
दूसरी बात है कि जो पहले ब्रेक हम दूसरी तरफ हम लोग चले गए थे, जहां तक है भारी तादाद में महिला बहनों को मत निकलना घरों से अब मतदान, इसका है कि सरकार ने जागरूकता लाने का काम किया। अब आप जाकर देखेंगे कि मैं बहनें, माँ बहनें पहले कितना दुखी रहती थी, लकड़ी पत्ता और उससे खाना बनाने के लिए, जहाँ तक कि खाने का भी व्यवस्था नहीं होती थी। सवाल रहा कि सामग्री, तो सरकार ने पाँच साल के शासन काल में सबसे पहले तो ये कार्य किया है कि महिला सशक्तिकरण, महिला ग्रुपों, ग्रुप को भी प्रोत्साहन हम लोगों ने करने का काम किया है।
हम्म।
गैस का भी जो दिया गया है सरकार की ओर से, चूल्हा भी दिया गया है, बल्ब भी दिया गया है। तो ये गृहिणी बहनों, ब-, ब-, माँ बहनों के लिए बहुत बड़ा काम है। चावल गेहूं भी सस्ते दामों पर, और बच्चों को पढ़ाई भी, किताब भी सरकार देती है, साइकिल भी देती है। तो इसलिए बहनों में जागरूकता का अ-, असर देख रहे हैं कि बड़े पैमाने पर जहां भी चुनाव हो रहा है, बहनें, माँ बहनें बड़े पैमाने पर <coughs> निकल रही हैं और मतदान।
चलिए, आपको लगता है कि सरकार की नीतियों की वजह से महिलाएं निकल रही हैं? राजीव रंजन जी, आ, पहले तो पैनल में स्वागत है आपका। और सबसे अहम बात कि जो नक्सली वारदात हुए वो, वो, वो उसको किस नजर से देख रहे हैं आप, और क्या इससे मतदान प्रभावित होगा? अगर होगा तो नुकसान किसका होगा?
देखिए, दुर्भाग्यपूर्ण है कि लोकतंत्र के इस महापर्व में नक्सली इस प्रकार का उत्पात मचा रहे हैं और लोकतंत्र में हिंसा का कोई स्थान नहीं होता है। अगर आपको अपनी बातें रखनी है तो लोकतांत्रिक माध्यम से आकर के रखना जरूरी होता है, जिसका पालन होना चाहिए।
हम्म।
और इस प्रकार की घटनाओं से मुझे नहीं लगता जो उत्साह मतदाताओं के अंदर है, जिस प्रकार से ग्रामीण क्षेत्रों में बड़ी तादाद में महिलाएं बहनें जो है, ये खबरें आ रही थी कि कई जगह तो चार चार बजे से उठ करके कतारों में लंबी लाइन लगी हुई है। पहले मतदान करने का एक प्रतिस्पर्धा कहें या इसको लोकतंत्र के प्रति एक सकारात्मक सोच कहें, जिससे कि लोकतंत्र आज हमारे यहाँ जीवंत हो उठा है। और आपके चैनल के माध्यम से इसके बाद भी जहां तक हम लोगों की आवाज जा रही है, मैं पुनः मतदाताओं से इस बात का अपील करूंगा कि अभी भी जो लोग मतदान करने के लिए घरों से बाहर नहीं निकले हैं वो मतदान करने के लिए मतदान केंद्र अवश्य पहुंचे।
चलिए, अजीज मुबारकी साहब, आपने वो बात कही कि लोगों का पलायन यहाँ से हुआ और वो अब घर लौट रहे हैं और वोट डाल रहे हैं। इससे पहले महिलाओं की बात हो तो एक बार निशा भगत जी से भी रिएक्शन ले लेना चाहिए। निशा भगत जी, महिलाएं जिस तरह से निकल रही हैं, आप किस रूप में उसे देखती हैं? क्योंकि कमाल खान साहब को लगता है कि जो सरकार की नीतियां हैं उनसे कहीं ना कहीं वो प्रभावित हैं और शायद इसलिए आ, वो बाहर निकल रही हैं।
जी, महिलाओं का जिस तरीके से रुझान बढ़ा है, आपने देखा था कि महिलाओं के ऊपर में किस तरीके से अत्याचार हुआ था, लाठी डंडे चलाए गए थे। आज चाहती है पूरी महिला समूह चाहती है, पूरे झारखंड की महिलाएं चाहती हैं कि उनको सम्मान के साथ अधिकार मिले और अपने जो भी आने वाले प्रतिनिधित्व होंगे उनको चुनने का सब अच्छे प्रतिनिधित्व को, छवि वाले को चुनना चाहती है। सब लोग जानते हैं कि त्रस्त है, बिल्कुल पूरी तरीके से पलायन की बात हुई, अभी C N T S P T act को लेकर के बात होती है, यहाँ आदिवासियों की बात होती है, सड़कें अभी नहीं बनी है, नक्सलवाद अभी प्रभावित है।
हम्म।
अगर सड़कें पूरी तरीके से बनी होती तो शायद वो लोग जो अपने क्रियाकलाप को अंजाम दे रहे हैं ये सारी घटनाएं नहीं होती। प्रशासन पूरी तरीके से सजग है, वो अपना कार्य कर रही है, लेकिन जो कहीं ना कहीं चूक हुई है सरकार से, जो कि अपनी दायित्व को वो पूरा नहीं कर पाई है,
ऐसा लगता है। चलिए अजीज मुबारक साहब, पलायन को आपने एक मुद्दा बताया, आप राजीव रंजन जी भी हैं कांग्रेस से, पलायन क्या मुद्दा बन पाया अभी तक चुनाव में अजीज मुबारक साहब, आपको लगता है?
नहीं, पलायन मुद्दा तो है ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। और इसके अलावा भी इसके अलावा भी बहुत सारे मुद्दे हैं, जैसे कि गैस चूल्हे की बात हुई तो गैस चूल्हा तो जरूर मिला, मगर दोबारा गैस सिलेंडर लेने लायक हालात नहीं बने लोगों के। तो सिर्फ चूल्हा दे देने से या एक बार मुफ्त गैस दे देने से तो मसला हल नहीं हो रहा है। रोजगार वो कुछ नहीं है। और इसी झारखंड में इसी सरकार की नाकों के नीचे लगभग दो हजार माफ कीजिएगा, लगभग दो दर्जन लोग भूख से तड़प कर मर गए। अब सरकार उनको भूख का आंकड़ा नहीं बताती है, सरकार उसको बीमारी बता देती है और कुछ कह देती है, मगर हकीकत यह है कि सरकार भी जानती है, जनता भी जानती है, और बाकी जो माध्यम हैं, टीवी हो या न्यूज़पेपर, सबको मालूम है कि ये मौतें भूख से हुई थी। तो ये कहना कि सब कुछ ठीक हो गया है और ये ज्यादा लोगों का जो मतदान इस वक्त हो रहा है, जो उत्साह है, वो शायद सरकार की अच्छी नीतियों की वजह से है, तो मुझे लगेगा ये शायद बिल्कुल ही गलत सोच है।
हम्म।
लोगों का मतदान अगर बढ़ता है तो उसका एक लॉजिक यही रहा है कि एंटी गवर्नमेंट वोट पड़ते हैं, और यही आज भी हो रहा है।
चलिए, ये होता है अमूमन, ये जो आंकड़े बताते हैं, जब बहुत ज्यादा मत प्रतिशत बढ़ता है तो निश्चित रूप से ये माना जाता है कि ये एंटी इनकम्बेंसी वोट है और ये आ, सरकार के खिलाफ जाता है। लेकिन जहां तक BJP का प्रश्न है, BJP हर उस क्षेत्र में जीतती रही है जो वोट आ, का प्रतिशत जहां जहां बढ़ता है BJP को उसका बेनिफिट होता दिखता है, बशर्ते वो वोट प्रतिशत 80 को पार न कर जाए, जैसा कि बंगाल में होता है और कुछ कुछ क्षेत्रों में हुआ है। <clears throat> Rajiv Ranjan जी, जो पलायन का मुद्दा था, पलायन को लेकर बातचीत की अजीज मुबारकी साहब ने, क्या पलायन कोई मुद्दा बन सका या आपको लगता है कि मुद्दे सारे स्कैटर्ड हो गए, अलग अलग बिखर गए और वास्तविक मुद्दों तक अभी भी ये चुनाव पहुंचा नहीं है?
नहीं नहीं, चुनाव के अंदर मुद्दे हैं और मुद्दों को जिंदा रखने का काम विपक्ष नहीं किया है। ये अलग बात है कि सत्ता में बैठे हुए लोगों ने मुद्दों से भटकाने की कोशिश जरूर की है, लेकिन जनता के दिलों में जो मुद्दे घर कर गए हैं, बिल्कुल ठीक पलायन एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है और खास करके जिन इलाकों में आज चुनाव हो रहे हैं वहां से जिन मां बहनों की हमारी चर्चा हो रही थी, आज बड़ी तादाद में रोजगार के लिए वो बड़े शहरों में पलायन करती हैं और उनके साथ क्या होता है ये आपके ही चैनल के माध्यम से लोगों को दिखाया जाता है।
हम्म। हम्म।
ये अलग बात है कि सरकार उसको स्वीकार नहीं करे।
हम्म।
आज महिला सुरक्षा की बात हम करें, किस प्रकार से इस तरह की विभत्स घटनाएं हो रही हैं, जो लॉ कॉलेज की घटना हुई या लगातार हम देखें कि आंकड़ों में किस प्रकार से इजाफा हुआ है। जब महिलाएं हमारे इस राज्य में सुरक्षित ही नहीं रहेंगी और जो आंगनबाड़ी सहायिका सेविकाओं के साथ जो हुआ, सड़कों पर किस प्रकार से पुलिस पुरुष बल के जो महिला सिपाहियों के द्वारा नहीं, पुलिस जो थी वो पुरुष पुलिस बल के द्वारा पीटा गया उनको।
चलिए, वोटिंग परसेंटेज आ गया है। राजीव जी, मैं आ रहा हूं।
ये निश्चित रूप से ये सारे मुद्दे आज करें।
हाँ, वोट कमाल जी इसका जवाब जरूर देना चाहेंगे, कमाल खान साहब इसका जवाब देना चाहेंगे, लेकिन आ, पहले वोटिंग परसेंटेज पर नजर डालें, जो अभी लेटेस्ट वोटिंग परसेंटेज है वो क्या है, आ, आपको हम आपको दिखा रहे हैं। बहरागोड़ा में 28, साढ़े अट्ठाईस, घाटशिला में 26 या 27 के आसपास का हम कह सकते हैं, जुगसलाई में 27, जमशेदपुर में 21, पूर्वी में और पश्चिमी में 20, पोटका में 27, जुगसलाई में 27, 21, पूर्वी में, पश्चिमी में 20, सरायकेला में 29.12, चाईबासा में 32.56, चाईबासा में जबरदस्त है, और मझगांव में 36.73, जगन्नाथपुर में 30.20, मनोहरपुर में 30.79, चक्रधरपुर में 31.50, खरसावां में 31.64, तमाड़ में 29.35, तोरपा में 30.21, खूंटी में 28.85, मांडर में 31.15, सिसई में 32.25, सिमडेगा में 26.92, कोलेबिरा में 28.50। आंकड़े हम आपको बता रहे हैं, 11 बजे तक के आंकड़े हैं हमारे पास जो हम आपको दिखा हम आपको दिखा रहे हैं। विपिन चाईबासा में मौजूद हैं, उनके पास चलेंगे क्योंकि उनको तुरंत फिर दूसरे बूथ पर जाकर रिपोर्ट करना है। आ, आ, विपिन, अभी तक की क्या जानकारी है? नक्सल वारदात मामले में कोई अपडेट है आपके पास, और वोटिंग परसेंटेज को लेकर क्या कुछ चल रहा है वहां पे?
जी देखिए, जो घटना घटी है उस संबंध में अब से थोड़ी देर के बाद यहाँ के जो पुलिस अधीक्षक है उनके साथ बात होनी है, तो उसके बाद सारी बातें उभर कर सामने आएगी कि किस तरह से इस घटना को अंजाम दिया गया है और इसका प्रभाव क्या कुछ पड़ेगा। और जहाँ तक पोलिंग परसेंटेज की बात करते हैं तो अभी तक अब मैं जिस बूथ में खड़ा हूँ यहाँ पर तकरीबन सैंतीस से अड़तीस फीसदी मतदान जो है वो हो चुका है। सुबह से ही लोग जो है अपने घरों से निकल कर इस बूथ पर आए थे, अपना वोट कास्ट वो कर चुके हैं। और जिस तरह से यहाँ के स्थानीय कुछ लोगों ने बताया कि बारह बजे के बाद और ज्यादा भीड़ जो है बचे हुए वोटर है वो यहाँ पर आएंगे और अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे, क्योंकि, क्योंकि इस बीच का जो समय था उसमें घर के कुछ में जो ग्रामीण क्षेत्र के, के लोग हैं वो व्यस्त, लेकिन इतना जरूर है कि लोगों ने आश्वस्त किया है कि वो घरों से निकलेंगे और अपने मतदान का जो अधिकार, मताधिकार के प्रयोग का जो हक मिला है उन्हें भारतीय संविधान के तहत उसकी, उसको, उसका उपयोग करेंगे और अपना वोट जरूर यहाँ पर कास्ट करेंगे।
चले विपिन, हम आपके अगली रिपोर्ट का इंतजार करेंगे जहां आप मिलेंगे, हम उनसे आपसे बातचीत करेंगे। कमाल खान साहब, कई तरह के आरोप हैं वो सरकार पर और उसके कामकाज पर, क्या जवाब देना चाहेंगे आप?
मैं तो इतना ही कहना चाहता हूं कि इस तरह रो इस तरह आरोप रोज सुनाई देंगे, हम कहाँ तक तुझे ऐ दोस्त सफाई देंगे।
जी
जब तक आईने में खुद को नहीं देखोगे तो औरों में तुम्हें ऐब दिखाई देंगे।
जी,
आज जो लोग मुझे आज जो लोग मुझे हराने पर तुले हैं मुझको, जीत जाऊं तो वही लोग बधाई देंगे।
क्या बात,
ये सवाल रहा कि आपने भी कहा कि सरकार का ये मान, मैं ना इत्तफाक रखता हूं आपसे और चैनल में बैठे हुए भाइयों से कि अब लोकसभा चुनाव आज से पांच महीना पहले हुआ है, लोकसभा चुनाव हुआ है ना, चौदह में हम बारह सीट जीत कर आए, केंद्र में हमारी सरकार थी।
चलिए राजीव जी। जी।
पिछले हम दो, ए, दो हज़ार चौदह में हमको दो सौ बिरासी लोकसभा का सीट देश में मिला था और अकेले BJP को तीन सौ पाँच लोकसभा का सीट मिला और आपने देखा कि nda को पूरा मिलाकर तीन सौ पचपन सीट हमारा है। तो सवाल रहा कि ये जो अच्छे कार्य है, अब जैसा देखे कि लटा लटका हुआ मामला था, हमने स्थानीय नीति झारखंड को दिया, हमने रोजगार का मार्ग प्रशस्त किया। पहले का आंकड़ा और पहले की वो यूपीए सरकार का आंकड़ा उठाकर देखे और हमारी सरकार का आंकड़ा उठाकर देखे तो ये सब है। और आप देख लेंगे चौबीस दिसंबर को रिजल्ट आएगा तो जो हम लोग कहते हैं कि नारा ही नहीं देते हैं, हम लोग कहते हैं कि हम पैंसठ प्लस, यहाँ विपक्ष है कहाँ, आपस में लट्ठा लट्ठी है। अब यहाँ देख ले, पिछले बार भी लोकसभा में झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद मिल के लड़ी थी, कई सीट आया इनके पास। तो आज मैं बहुत नम्र निवेदन आग्रह करना चाहते हैं कि ये जो स्थिति है, चारों तरफ जो सरकार ने कार्य किया है, हमने भ्रष्टाचार मुक्त शासन दिया है। हमने जैसे बहन जी ने कहा कि हमने छोटा नागपुर टेंडेंसी एक्ट या स्पेटी एक्ट सख्त संथाल परगना का कहीं भी हमने उल्लंघन करने का काम नहीं किया है। अखबारों में आपने देखा कि रोज बयान आ, आते हैं, जो बड़े बड़े नेता हैं विपक्ष में बैठे हुए, उन लोगों ने खुद आपका इन इसका उल्लंघन करने का काम किया है। और अभी तो जांच के
जी।
रोजगार, रोजगार की बात करते हैं आप, अभी तक जेपीएससी का सिक्स नहीं निकाल पाए, उन्नीस साल हो गया है।
दायरे
किस बात की बात करते हैं आप रोजगार की बात?
सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना, पहले आपको मैम सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना,
आप बताइए मुझे, रोजगार कहाँ मिल रहा है? पलायन कर रहे हैं, आज भी दिल्ली जा रहे हैं, हमारे मासूम लोगों के साथ क्या हो, दुर्घटना हो रही है, सिर्फ आंकड़ों में रह गया है आपका। आप बताइए कहाँ रोजगार दे रहे हैं?
सुन लीजिए, पहले आपको मौका मिलेगा।
सड़क की बात करते हैं, बिजली की बात करते हैं, अभी तक तो आप वही बात करते आ रहे हैं, सिर्फ सड़क, बिजली और पानी की बात करते आ रहे हैं, विकास की बात कहाँ हो रहा है?
नहीं नहीं, आपको मौका मिलेगा, सुन लीजिए ना। अब आपका तब आपके थोड़ा सा चश्मा मैम लगा लीजिए,
मैं चश्मा लगाने की जरूरत नहीं है मुझे, मैं यहीं पे पैदा हुई हूँ, मुझे पता है कि अभी तक कुछ भी नहीं।
सुन लीजिए। हाँ, हम लोग भी इंग्लैंड का नहीं है, सुन लीजिए ना,
तो आप धरातल पे जाके देखिए, जनता के बीच जाके देखिए, यहाँ बोलने से
मैं मैं
ऐसा है, सुन लीजिए,
नहीं होता है।
जी कमाल साहब, हाँ।
ऐसा है पहले
मुझे लगता है कि
नहीं, यहाँ बैठ के बोलने से नहीं होता, आप
मेरा बात तो सुन लीजिए, मेरा बात
अच्छा ठीक है,
जाइए देखिए।
तो अब मैं तो बोल रहा था, इनको हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, इनको मौका मिले तो आप बोलिएगा।
जी जी जी, निशा जी उनकी बात पूरी कर रहे हैं, हाँ उसके बाद जी जी
अब रहा सवाल की रोजगार का बोल रही हैं।
चलिए आप अपनी बात पूरी करें, फिर राजीव जी का भी रिएक्शन लेना है। जी
अब रोजगार में देखें कि शिक्षकों की हजारों बहालियां हुई, कब हुई पहले वो आंकड़ा उठाकर देखें। चतुर्थ वर्गीय कर्मचारियों की बहालियां बहालियां हुई, कब हुई? दारोगा की बहालियां कब? हजारों दारोगा की बहाली हुई, सिपाहियों की बहालियां कब हुई? अब मान लिया कि उच्च न्यायालय में जेपीएससी का उच्च न्यायालय में ये है और सरकार ने निकाला है तो आचार संहिता लग गए, उच्च न्यायालय का मामला था, उसको भी निपटा निष्पादन करके तभी ना, चूंकि कोर्ट से ऊपर कोई नहीं है, कोर्ट से ऊपर ना सरकार है, ना हम है, ना आम जनता है, ना प्रशासन के लोग हैं, उसको भी निष्पादन हम लोगों ने करने का काम किया है। अब जब भी आपकी सरकार आएगी, जनवरी में देखे होंगे कि जेपीएससी का भी बहालियां आपका ये किया गया है, उसको निकालने के लिए बहुत सा चौदह साल से तो स्थानीय नीति नहीं थी जिसके लेकर कोई भी अब बहालियां उस पर जेपीएससी का निकले तो मामला कुछ कुछ न कुछ मान लिया उच्च न्यायालय में रिट याचिका जमा हो जाए। तो इसलिए मैं नम्र निवेदन करना चाहता हूं कि जो भी है, हमने रास्ता प्रशस्त किया है और हमारी सरकार ने झारखंड में रास्ता प्रशस्त किया है। राज्य के सबसे पहले तो भ्रष्टाचार मुक्त हमने शासन दिया झारखंड को, भ्रष्टाचार मुक्त हमने शासन दिया है,
चलिए राजीव जी कुछ बताना चाह रहे हैं। जी राजीव
अब जनाब चुप हो जाए तब तो मैं अपनी बात रखूं।
चाहे केंद्र के हों।
जी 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 बोले जी जी राजीव जी बताएं बताएं।
हाँ, मेरा खत्म हो जाए तो आप रखें अपना बात, अपना अपना पक्ष रख सकते हैं आप लोग।
देखिए, भाजपा के सियासतदानों का क्या कहना, ये कहने पे आ जाए तो कुछ भी कह डालें, क्योंकि हाथ से जन्नत भी न गई और रिंद के रिंद रहे।
हम्म
अब जनाब कमाल साहब का तो यही आलम है और ये सारा भाजपा के सभी नेताओं का सगल बन चुका है। ये लगातार अपने दूसरों को आईना दिखाने की बात करते हैं। जनाब, आप अपने चेहरे को आईने में चस्पा कीजिए ना, हकीकत का अंदाजा आपको खुद ब खुद हो जाएगा। जो बातें बहन रख रही थी बिल्कुल मुनासिब बात है। और जिस प्रकार से भ्रष्टाचार पर आप चर्चा करते हैं साहब, जो लगातार भ्रष्टाचार की वारदातें हुई हैं, आज खुल करके उस पर चर्चा हो जाए।
हम्म
लैंस पैक्स घोटाले में धान क्रय खरीदी में 48 जगह सरकार ने ही एफआईआर करवाए, उस मंत्री के खिलाफ खुद वीडियो वायरल हुआ, आपने उसको पुनः टिकट देकर के चुनाव में लड़वा दिया साहब। उन मुकदमों का क्या हुआ? कंबल घोटाले का क्या हुआ? कोन्नार डैम के घोटाले का क्या हुआ? और अब तो लोकतंत्र का महापर्व चल रहा है, लोकतंत्र के मंदिर में आग लग जा रही है, जहां न्याय का मंदिर खुद न्याय की बाट जो रहा है न्यायालय में, तो हम भ्रष्टाचार पर चर्चा करना कितना मुनासिब समझते हैं, ये राज्य की जनता बेहतर तरीके से जानती है और उसका उन सारी बातों का जवाब दे रही है।
हम्म
और यही कारण है कि उनके अंदर जो सवालात हैं वो कहीं ना कहीं एक उत्साह बन करके मतदान करने के लिए वो मतदान केंद्र में पहुंच रहे हैं।
वो अपने सवालों, लेकिन एक एक बात तो मानना होगा जिस मुबारक साहब, मैंने लगातार इस चुनाव में देखा है, लोगों के रिएक्शंस देखे हैं, आप मुद्दे बताते रहे, अलग अलग मुद्दों पर चर्चा होती रही, वो पॉलिटिकल मुद्दे भी थे, सोशल इश्यूज भी थे, कुछ बहुत स्थानीय मुद्दे भी थे। जो एक बात बहुत कॉमन है वो है कि जनता अपने क्षेत्र के विकास की बात सबसे ज्यादा कर रही है। तो चाहते ना चाहते हुए भी विकास एक एजेंडा हो गया अजीज मुबारक साहब। और जो सियासत आमतौर पे पहले जात पात में बढ़ जाती थी, वो चुनाव पहले जात पात में बढ़ जाता था, वो तमाम चीजें एक तरह से अब बैकड्रॉप में जाती हुई दिख रही हैं।
जी।
और ये भारतीय लोकतंत्र के लिए अच्छी बात है कि जो मतदाता है वो कहता है कि साहब आप हमारे लिए काम कीजिए। और ये अगर शायद बहुत पहले से होता तो तस्वीर बिल्कुल बदल जाती। वो अभी कम से कम अब होना शुरू हुआ है, और क्या आप इसका वेलकम नहीं करेंगे?
नहीं, सबसे पहले तो कमाल भाई को, कमाल भाई ने अच्छा शेर सुनाया तो उसका जवाब देना बहुत जरूरी था।
जी।
<laughs> तो जवाब है कि हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है। सदाकत कहते हैं ईमानदारी की बात को कहने को, कि हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ा ही है।
जी,
और मैं जानता हूं दुश्मन भी कम नहीं, लेकिन मैं जानता हूं दुश्मन भी कम नहीं, लेकिन हमारी तरह हथेली पे जान थोड़ा ही है।
ये है।
तो विपक्ष पर वार करना सरकार में रह के ही वो सरकार का एक चलन बन गया है कि ये कुछ करेंगे नहीं, और जब इन पर आवाज उठाएंगे, इन पर हम कहेंगे कि आपने नहीं कहा, तो ये नाराज हो जाएंगे।
जी,
नाराज होकर के ये बिल्कुल जो चाहते हैं वो कहते हैं, इल्जाम लगाते हैं कि बटा हुआ है, टूटा हुआ है। अरे भाई, हम बटे हुए हैं, आप टूटे, आप तो सिमटे हुए हैं, आप कुछ करके दिखाते तब तो आपके लिए ज्यादा बेहतर मौका था। अगर आपने इतना विकास किया होता तो यहां आके आपके दिल्ली के बड़े-बड़े नेताओं को 370 की तारीफ में कसीदे नहीं पढ़ने पड़ते, ये नहीं बताना पड़ता कि राम मंदिर हमारे, हमने कर दिया वादा पूरा। आप झारखंड का election लड़ रहे हैं साहब, झारखंड की बात कीजिए। यहां क्या किया? वो बहन ने क्या गलत सवाल उठाया कि जेपीएससी का क्या हाल है, क्यों नहीं हुआ एग्जाम, क्यों 20 22 25 लोग मर गए भूख से, क्या जवाब दिया सरकार ने इसका? गैस एक बार के बाद दोबारा कहां से आएगा? आपने कहा नक्सलवाद खत्म हो गया, मोदी जी भी आके कहे कि नक्सलवाद खत्म हो गया।
हम्म,
लीजिए, अब 5 चरण में चुनाव हो रहे हैं 81 सीटों में, और महाराष्ट्र 250 सीटों से ज्यादा एक दिन में चुनाव हो गया। तो ये किस तरह का नक्सलवाद खत्म हो गया, हमारे समझ के परे है, हमारे समझ के परे है।
चलिए, आप, आपको, आपको ये लगता है कि जो, जो स्थिति थी यथा स्थिति बनी हुई है, पीछे से पी-, पहले की स्थिति में कोई सुधार नहीं हुआ, कम से कम नक्सलवाद के मामले में, और बाकी चीजों में कुछ भी, आ, ज्यादा सुधार नहीं हुआ। कमाल खान साहब से शायद कुछ कहना चाह रहे हैं।
तो ये इसमें है कि आपको तारीख याद होगा, 2000 में 15 नवंबर को अलग राज बने,
जी।
उसके पहले क्या था, किसकी सरकार थी?
सैतालीस तक किसने शासन किया था? बंकर उग्रवादियों के बने थे, बंकरों को, सैकड़ों बंकरों को हमने तोड़ने के काम किया। पांच साल हमारी सरकार थी चौदह से, देखिए उग्रवादी कितनी घटना घटना घटे हैं। तो मैंने वही कहा कि लालटेन में जब तेल खत्म हो जाता है तो भभकते हैं। और मैंने ये भी सुझाव चुनाव आयोग को दिया और प्रशासन को आपके चैनल के माध्यम से कि जहां जहां संवेदनशील इलाके हैं, हमने बहुत हद तक उग्रवादी हिंसा पर रोक लगाने का काम किया है। और सवाल रहा कि ये ये आरोप और ये है नौकरी का, तो मैंने आंकड़ा निकाल के दे दिया। वो भ्रष्टाचार का इन्होंने कहा, एक एक जवाब दे सुन लीजिए।
चलिए, निशा जी ने आखिरी सी बात की थी। जी जी, हमारे रिपोर्टर्स लाइन पे हैं।
इन्होंने कहा है कि कितना माई के लाल, मैं तो माई के लाल में ये हिम्मत है कि हमने 2000 से 14 से लेकर 19 तक जो शासन किया है, कोई भी मंत्री या माननीय मुख्यमंत्री एक भी भ्रष्टाचार का आरोप लगा दो, हंसने से नहीं होगा।
जी
मैंने तो गिनती
अभी तो अभी तो
अरे आपका
गिना दिया साहब,
गिनती, अभी तो गिनती
ये
आप
करवा दी।
सुन लीजिए ना, आप जवाब दीजिएगा, सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना, आपके संसार में, आपके सरकार में सुन लीजिए, पहले जवाब देने दीजिए।
उसका जवाब दीजिए ना। कहाँ गए रेणु पनिकर, कहाँ गया लैंस पैक्स घोटाला का अड़तीस मुकदमा? आप ही की सरकार ने एफआईआर किया है। अरे साहब आप, हाँ,
आपको जब मौका था तो मैं डिस्टर्ब कहाँ किया हूं? आप लोग कम से कम जब मौका लीजिएगा तो खूब पानी पी पी के आपका उसका जवाब दीजिएगा।
जी,
लेकिन मेरा नम्र निवेदन कहने का है कि आप सैतालीस से छोड़ दीजिए, अलग राज्य के बाद आपकी भी झारखंड में सरकार बनी है, जो भी एक दिन भी बना, चौदह महीना नहीं, हम आंकड़ा निकाल कर दे देंगे तो आपकी भी सरकार बनी।
चौदह महीने।
यूपीए का फर्स्ट और सेकंड का उठा कर दीजिए, आपके तो मंत्री तक आप ही के सरकार में एक मंत्री जेल में जाता था तो एक मंत्री बेल में छूट कर आता था।
जो लोग जो लोग दवा घोटाले के आरोपी को उम्मीदवार बना दे, जो बेल पर छूटे हुए हैं, जिन्होंने हत्या की है, जिस पर हत्या का मुकदमा चल रहा हो, उसको उम्मीदवार
पांच हजार का घोटाला किसके शासन में हुआ? ये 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 इसका देखिए, सुन लीजिए, कोई भी है हमारा उठा कर दीजिए,
नहीं, मुझे लगता है, मुझे
बनाने वाले लोग हमको जेल और
कोई उठा कर
मुझे लगता है
बेल की शिक्षा ना दें।
देखिए,
राजीव जी और कमाल जी, मुझे लगता है कि जो वैलिड पॉइंट था निशा,
हाँ उठा कर दीजिए। अगर हमने चोरी किया तो
भाई आपने
निशा जी ने,
हमको भी जेल के सलाख में बंद कीजिए।
तो हत्या के आरोपी को उम्मीदवार बना दिया, आपने दवा घोटाले के आरोपी को उम्मीदवार बना दिया, आपने जो घूस मांगा, जो वीडियो वायरल हुआ, उसको उम्मीदवार बना दिया।
आपने किया है, आप लोगों ने किया है, समझ गया ना? वो आप आप लोगों ने किया है।
जेल और बेल पर हमको
निशा जी के पास आना चाह रहा था,
साच को आज क्या है,
नसीहत ना दें।
लेकिन मुझे निशा जी के पास मैं आना चाह रहा था, लेकिन एक बार मैं आकाश, आकाश से, आकाश खूंटी में मौजूद हैं।
साच को आज के लेने की कोई जरूरत नहीं है।
आकाश, क्या रिपोर्ट है?
अच्छा,
आप जहां मौजूद हैं वहां बूथ की स्थिति क्या है? फिर हम अजय लाल के पास चलेंगे।
आकाश।
देखिए, मैं जहां मौजूद हूं यह मुरहू प्रखंड का कीताहातू का इलाका है।
हम्म।
जी गंगेश जी, जहां मैं मौजूद हूं यह मुरहू प्रखंड का कीताहातू का इलाका है, काफी ग्रामीण इलाका है और कभी पत्थलगड़ी को लेकर के यह इलाका काफी चर्चे में आया था और ये साइको भी के नाम से जाना जाता है। एक पर्यटन स्थल कभी हुआ करता था, बाद में विभिन्न कारणों से यह पर्यटन स्थल तो नहीं रहा, लेकिन नहीं इसकी चर्चा अन्य कारणों से पूरे देश में जरूर होने लगी। बहरहाल हम उसकी चर्चा करने के बजाय लोकतंत्र के महापर्व की ही यदि चर्चा करें तो यहाँ आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कीताहातू में काफी बड़ी संख्या में मतदाता कतारबद्ध होकर अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। काफी लंबे समय से ये मतदाता कतार में लगे हुए हैं, लेकिन पता नहीं किन कारणों से यहाँ पोलिंग काफी धीमी गति से हो रही है, जिसको लेकर के न सिर्फ मतदाताओं में गुस्सा और आक्रोश है, बल्कि जो प्रत्याशी हैं उनमें भी कहीं ना कहीं गुस्सा और आक्रोश है। यहाँ हमारे साथ एक प्रत्याशी भी मौजूद हैं जिन्होंने यहाँ के मुकाबले को, जो पहले त्रिकोणीय माना जा रहा था, दयामणि बारला, नीलकंठ सिंह मुंडा के
आकाश, आप एक बार वहां पता करें, उनसे पूछें कि वो डिले क्यों है, ये भी पूछें आप उनसे जो वहां पदाधिकारी मौजूद हैं।
जी मैं यहाँ जो जी जी यहाँ वो जी मैं यह जानने का प्रयास करता हूं कि यहाँ यह डिले क्यों हो रहा है। हालांकि पीठासीन पदाधिकारी अंदर हैं और हमें अंदर जाने की इजाजत नहीं है, इस वजह से हम अंदर जाकर के उनसे नहीं, लेकिन एक वोटर जो वोट कर चुके हैं वो हमारे साथ यहाँ मौजूद है। जी, क्या परेशानी क्या आ रही है?
परेशानी है यहाँ पे बहुत लेट से स्टार्ट हुआ, सात करीब बीस आसपास से स्टार्ट हुआ था, जो कि हमारा नियम है कि सात बजे से स्टार्ट हो जाना चाहिए, लेकिन बहुत लेट से शुरू हुआ था। और अभी ये स्थिति ऐसा है कि लोग आधा आधा घंटा से लोग बारी का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन वो बारी नहीं आ पा रहा। तो ऐसा क्यों? यहाँ पे इतना स्लो चल रहा है मशीन, मतलब तीस सेकंड ऐसे मिनिमम होना चाहिए, जो तीस सेकंड ज़्यादा का समय ले रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है?
जी, तो क्या ये लग रहा है कि मशीन में प्रॉब्लम है या फिर वो जो
प्रॉब्लम है ना, वो हमको नहीं पता किस लिए ऐसा हो रहा है।
अजय, मैं आकाश, मैं फिर आपके पास आ रहा हूं, आप एक बार पता करें कि वो डिले क्यों है।
हम तो प्रॉब्लम नहीं बता पाएंगे कि क्या प्रॉब्लम है।
जी मैं पता करने का प्रयास करता हूं, लेकिन काफी देर से हमारे साथ यहां मसीह चरण मुंडा जो निर्दलीय प्रत्याशी हैं वो यहां मौजूद हैं।
हम्म।
जी, उनके प्रतिनिधि मौजूद हैं, वो तो चले गए।
जी जी जी, बहुत संक्षेप में, बहुत संक्षेप में।
तो वो, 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 वो
अजय लाल हमारे साथ हैं,
लोग बाहर हैं, अभी तक पोलिंग करने नहीं आए हैं, उनकी भी बारी आ जाए।
जी, बहरहाल आप अजय लाल जी के पास चलें, लेकिन इस बीच मैं पता करने का प्रयास करता हूं कि आखिर यहां किन कारणों से ये परेशानी हो रही है।
चलिए आप, हाँ बिल्कुल पता करें। और जी बिल्कुल, हम फिर आपके पास लौट रहे हैं। अजय, अजय आपके साथ आ, आ, मैं देख रहा हूं कि कुछ लोग मौजूद हैं और किस बूथ पर हैं अभी आप?
गंगेश जी, इस वक्त मैं खड़ा हूं मनोहरपुर विधानसभा क्षेत्र के, आप सीधे बूथ देखेंगे, मध्य विद्यालय महुल डीहा सोनुआ, ये वैसा इलाका है जहां कल शाम तीन महिला नक्सली कैडर गिरफ्तार हुई थी और पूरे मनोहरपुर विधानसभा क्षेत्र में उत्पात मचाने की योजना थी, लेकिन पुलिस को खुफिया विभाग से जानकारी मिल गई और पूरे के पूरे तीन महिला कैडर जो एमसीसी की थी वो गिरफ्तार हो गई।
हम्म।
और इस वक्त तमाम लोग मनोहरपुर विधानसभा क्षेत्र में वोट डालकर News11 के कैमरे के पास आए हैं। आप देखेंगे पूरी तरह से एक्सक्लूसिव तस्वीर, महिलाओं की संख्या यहाँ पर सबसे ज्यादा है, तमाम लोग। और मैं गंगेश जी, जिस बात को लेकर आप अपने पैनल के साथ लगातार चर्चा कर रहे हैं, हमारे साथ फर्स्ट टाइमर एक वोटर हैं, मैं उनसे जानने की कोशिश करता हूं कि उनके दिल में क्या चल रहा है, कैसा वो झारखंड देखना चाहती हैं, कैसा मनोहरपुर देखना चाहती हो।
हम्म।
फर्स्ट टाइमर वोटर हो तुम, क्या चाहती हो, कैसा विधान, कैसा झारखंड होना चाहिए, मनोहरपुर के लिए क्या चाहिए?
यस सर, फर्स्ट टाइम। ये क्षेत्र जो है न, थोड़ा सा गरीबी वाला क्षेत्र है, तो हम चाहते हैं कि हमारा यहाँ पे विकास हो और सरकार हमारे यहाँ काम करे हमारे विकास के लिए। उम, बहुत सारी सुविधाएं जो हमारे लिए नहीं है, जैसे जैसे अस्पताल भी नहीं है, है पर उतना अच्छा वो काम नहीं करती है, स्कूल वगैरह भी नहीं है उतने अच्छे, तो हमारे यहाँ के विद्यार्थियों को बाहर पढ़ने के लिए जाना पड़ता है।
जैसे कौन सी सुविधा नहीं है? हाँ,
तो वह सर,
अच्छा, अभी तुम क्या करती हो, किस, किस कौन से ईयर में हो?
मैं अभी बीएससी पार्ट, अ, सेमेस्टर 2 में हूँ।
अच्छा, बीएससी जब ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगा तुम्हारा, उसके बाद क्या स्कोप है? क्या मनोहरपुर, चाईबासा, सिंहभूम में आपके लायक जॉब चीजें हैं?
जॉब तो फिलहाल है, वैसा वैसा नहीं कि नहीं है, पर उतने अच्छे नहीं है कि जो हमारे लिए, मतलब कि हमारे विकास के लिए, उम, जो होने चाहिए।
चलिए अजय, बहुत संक्षेप में वहां के वोटिंग परसेंटेज के बारे में बताइए।
देखिए, यहाँ पर वोटिंग परसेंट अब से पहले 36 था, 2% और बढ़ा। इस, इस बूथ पर 1100 वोटर हैं और 450 का वो आंकड़ा क्रॉस कर गया है। तो मुझे लगता है कि ये आंकड़ा जी पूरे मनोहरपुर विधानसभा क्षेत्र में दो बूथ बनाए गए हैं गंगेश जी। यदि आंकड़े देखें तो मुझे लगता है कि वोटिंग परसेंटेज 69 के आसपास यहाँ जाएगा, हो सकता है 70 भी क्रॉस करे, क्योंकि तमाम बूथों पर हमने देखा महिलाओं की बड़ी संख्या और एक महिला अपने ससुराल में पहली बार वोट डाल रही हैं।
हम्म।
क्या कहना चाहेंगी? कुछ कोई चीज मनोहरपुर के लिए क्या मांगना चाहेंगी सरकार बोले तो?
क्या बोले, इधर का जानकारी उतना नहीं है।
नहीं, आपको क्या चाहिए मनोहरपुर में?
अजय, आप ही बता रहे हैं कि वो ससुराल में पहली बार आई हैं, आप उन्हें डिस्टर्ब कर रही हैं।
काम करेंगे इधर, जॉब करेंगे।
अच्छा, बिल्कुल आपका नहीं, मायके तो सिसई में ये है, सरायकेला में,
अजय, वो नई नई ससुराल में आई है, मुझे लगता है कि बोलना नहीं चाहेंगी। अजय पूरी कोशिश में लगे हैं।
ससुराल में सब कुछ है
नहीं है।
नहीं है?
नहीं।
क्या नहीं है?
घर नहीं है।
देखिए तमाम चीजें आप मतलब कि जैसा कि आप बिल्कुल सही कर रहे थे गंगे जी, आप कहीं की भी जनता जाति पाति हो गई बरसों पुरानी बात, अब तमाम लोग विकास के मुद्दे पर वोट करते हैं। क्या लग रहा था मन में, क्या चाहिए?
बिल्कुल ये ये, ये इस दौर की,
चाहिए तो बहुत कुछ ही, लेकिन यहाँ तो कुछ हो नहीं पा रहा है, तो विकास चाहिए।
हाँ देखिए गंगे जी, आपकी बात फिर से सामने आ गई, विकास
हाँ।
चलिए मैं मैं
कुछ नहीं हो पा रहा
चाहिए इस जम,
आ रहा हूँ अजय।
है, महिलाओं के लिए कुछ नहीं हो पा रहा है, महिलाओं के लिए भी हर चीज़ का सुविधा चाहिए।
हाँ बिल्कुल, महिलाओं के लिए भी सुविधा चाहिए।
हाँ।
बिल्कुल गंगेश जी।
चलिए अजय, मैं फिर आऊंगा आपके पास। उम्मीद है कि आप दूसरे बूथ से भी हमें तस्वीरें दिखाएंगे। और इस बीच एक बार मैं आकाश के पास भी जाऊंगा ये पता करने के लिए कि आखिर क्यों वोटिंग स्लो चल रही थी। हमारे पास हेडलाइंस भी है, लेकिन इससे पहले आप सबका एक रिएक्शन जरूर जानना चाहेंगे। अजीज मुबारकी साहब, अभी तक की पोलिंग पर फाइनल कमेंट क्या देना चाहेंगे?
बहुत बेहतरीन, मैं तो देख रहा हूँ जिस तरह से पोल हो रहा है ये बहुत अच्छा है और डेमोक्रेसी के लिए बहुत लाजवाब चीज है। और आ, मैं तो अपनी तरफ से सोचूंगा तो ये कहूंगा कि सरकार बदलने के <laughs> हित में जा रहा है सारा ये बड़ा हुआ।
राजीव जी, राजीव जी, अभी तक की वोटिंग।
देखिए, निश्चित रूप से मैंने पहले भी कहा कि जो लोगों के घर मन में जो मुद्दे घर कर गए हैं वो मुद्दे जो है वो मतदान के प्रतिशत के रूप में आपको दिखाई देंगे, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है।
हम्म
और जो प्रतिशत बता रहे हैं, मुझे लगता है कि मतदान के करने की जो अवधि है उसके समाप्ति तक पहुंचते पहुंचते हम बेहतर नतीजे की ओर
बिल्कुल लग रहा है जैसे
बेशक
अग्रसर होंगे।
सत्तर परसेंट के आसपास हम होंगे
बिल्कुल
बेशक
पूरे झारखंड में।
बिल्कुल।
जी निशा जी, क्या अभी तक की वोटिंग पर क्या कहेंगी?
अभी तक का वोटिंग में एक ही चीज दिख रहा है कि बहुत ही अच्छी बात है कि लोग अपने मतदान को सही उपयोग करने के लिए बाहर निकल रहे हैं। परिवर्तन का, बदलाव का एक नया दौर चल रहा है, दिख रहा है कि त्रस्त जनता जो है 19 साल में सारे लोगों ने जो आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं, इन सरकार को जवाब देने का एक अपना अधिकार को प्रयोग कर रहे हैं।
हम्म
नीतीश मॉडल को हम लोग जिस तरीके से चाह रहे हैं यहाँ उतारना कि किस
हम्म लेकिन आपका वो नीतीश मॉडल BJP के कंधे पर है, ये ध्यान रखिएगा।
नहीं, यहाँ नहीं है ना, झारखंड में नहीं है, यहाँ तो हम अपने नियम
और जिनका जिनका मॉडल मैडम उतारना चाह रही है वो आने से गुरेज कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है।
नहीं नहीं नहीं, वो इसलिए नहीं आ रहे हैं, जरूरी नहीं है।
चलिए कमाल कमाल खान जी
आप लोग, आप लोगों को टेंशन होनी चाहिए क्योंकि सरकार नहीं नहीं है आप लोगों को कि
नहीं, हमको कोई टेंशन नहीं है। पहले गुजरात का मॉडल आप लोगों ने यहाँ उतारा, अब नीतीश का मॉडल आप यहाँ उतारना चाह रही हैं, और
नीतीश देखिए
जी बिल्कुल, अब हेडलाइन पे आगे।
जिनका मॉडल आप उतारना चाह रही हैं वो खुद आने से परहेज कर रहे
कमाल कमाल खान साहब जी,
नहीं नहीं, वो
हैं।
राजीव जी, कमाल
शांत हो जाए तब ना।
इसलिए नहीं आ रहे हैं क्योंकि आप लोगों की तरह हम लोग दिखावे का काम नहीं किए हैं।
जी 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 निशा जी, आपके मॉडल पे सवाल खड़ा किया जाएगा।
हम लोग दिखाने का नहीं काम करते हैं, हम लोग धरातल में जेन्युइन रूप से काम कर रहे हैं अभी, वो जनता देख रही है।
मैंने कहा जे ये JVM, आजसू और जेडीयू तीनों के लिए दिक्कत ये है कि आप किसके लिए बैटिंग कर रहे हैं, इस पर बराबर सवाल उठेगा। कमाल खान साहब, फाइनल रिमार्क्स क्या करना चाहेंगे आप अभी तक की वोटिंग पर?
देखिए, ऐसा है कि जो जन जागरूकता अभियान चलाया गया है उसमें चुनाव आयोग खरा उतरने का काम किया है, सरकार ने भी जन जागरूकता अभियान किया है। तो इसका नतीजा दोनों का मिलकर आप देखेंगे कि जिसका असर है कि बड़े पैमाने पर मतदाता निकल रहे हैं और निर्भीक होकर मतदान देने का काम कर रहे हैं। और मुझको पूरी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं कि देखिए, हम लोग सिर्फ नारा नहीं देते हैं।
जी।
मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहूंगा कि यह असर है और पैंसठ प्लस जो है वो आप 24 को देख लेंगे कि पैंसठ प्लस हमको आएगा।
जी। चलिए, आप अभी भी पैंसठ प्लस पे रहे। हम आ, तमाम चर्चाएं जारी रखेंगे। पैनल में कुछ लोग आ, समय के साथ हो सकता है तो हमसे विदा हो, लेकिन आ, हमारी बातचीत जारी रहेगी।